लिए जो अगला ट्रिगर होगा वो होगा RBI की क्रेडिट पॉलिसी का। MPC यानी कि Monetary Policy Committee की तीन दिनों की बैठक आज से शुरू हो गई है। परसों आएगी पॉलिसी यानी कि 8 दिसंबर को सुबह 10 बजे। हालाँकि इस पॉलिसी में भी दरों बदलाव को लेकर कोई उम्मीद नहीं है, स्टांस में शायद ही कोई चेंज हो, लेकिन RBI गवर्नर की महँगाई को लेकर कमेंट्री, GDP growth को लेकर कमेंट्री, अब ग्रामीण मांग कैसी है इस वक्त देश में, उसको लेकर कमेंट्री बहुत अहम होने वाली है। एक बार जो हमने पोल कराया है उसके अनुमान क्या है उसे लेकर सहयोगी अंकुर मिश्रा जुड़ गए हैं। अंकुर, क्या उम्मीद करें इस पॉलिसी से?
जी हाँ, MPC की बैठक शुरू हो गई है और सभी जो निगाहें रहेंगी इस बार वो ना रेट को लेके होंगी ना स्टांस को लेके होंगी, क्योंकि वाइड एंटिसिपेशन यही है कि रेट और स्टांस शायद फिर से एक बार वही रहे। लेकिन जिस तरीके के आंकड़े आए हैं GDP के पिछले तिमाही में, Q2 के जो GDP आंकड़े 7.2% के रहे हैं और ओवरऑल अगर आप GDP टारगेट की रिजर्व बैंक ऑफ India की बात करें तो वो 6.5% पे है। तो पूरा स्कोप है कि इस बार जो GDP का टारगेट है एफ वाई ट्वेंटी फोर का, वहाँ पे रिवीजन हो सकता है। साथ ही साथ देखने वाली बात ये भी होगी कि inflation के फ्रंट पे रिजर्व बैंक ऑफ India के गवर्नर की क्या कमेंट्री है, क्योंकि अक्टूबर महीने के जो आंकड़े थे और वो काफ़ी जो RBI की एक्सपेक्टेड लाइन है उसके मुताबिक थे। 4.87% महंगाई रही थी और RBI का जो मैंडेट है वो 4% महंगाई रखने का है। हालांकि reserve bank of India governor ने बार-बार बोला है कि जब तक महंगाई अलाइन टारगेट के आसपास नहीं आ जाती, जो वॉर विद inflation है यानी कि वो जंग जारी रहेगी, तो कदम है वो उठाते रहेंगे। तो देखना ये होगा कि क्या उस स्टांस में थोड़ी सी सॉफ्टनिंग होती है इस बार, क्योंकि मार्केट उससे ज़रूर संकेत लेगा। इसके अलावा यूएस फेडरल रिजर्व की जो लास्ट कमेंट्री आई थी मिनट्स ऑफ मीटिंग में, वहाँ पर ये काफ़ी सारे मेंबर्स ने बोला था कि रेट कट होते हुए वो फिलहाल नहीं देख रहे हैं। तो देखना ये होगा कि RBI गवर्नर इसका संज्ञान लेते हैं कि नहीं, क्योंकि यहाँ पर वो डोमेस्टिक फैक्टर्स पर ज़्यादा ध्यान देते हैं जब पॉलिसी मेकिंग होती है। हालांकि यूएस फेडरल रिजर्व की जो ऑफिशियल मीटिंग है वो 13 दिसंबर को आउटकम आना है, यानी कि rbi policy के एक हफ्ते बाद, लेकिन ग्लोबल फैक्टर्स पर ज़रूर नज़र रहेगी।
हम्म, तो क्रूशियल है, नज़र तो फेड पर भी रहेगी, लेकिन इस पॉलिसी में किसी बदलाव की उम्मीद नहीं है। GDP growth, चूंकि Q2 की जो GDP आंकड़े आए थे अब वो अनुमान से अच्छे आए थे, RBI का भी जो अनुमान था उसके मुकाबले अच्छे नंबर्स आए थे, तो GDP growth के अनुमान में हो सकता है कि RBI रिवीजन करे, इसकी संभावना बन रही है। अदरवाइज रेट्स में, इसके अलावा RBI के रुख में, पॉलिसी में किसी बदलाव की उम्मीद नहीं है। लेकिन उसके पहले।